प्रकरण चौदह, गुरु नानक, एकता और प्रेम के प्रतीक। वैद्य जी, मेरा बेटा नानक न ठीक से खाता पीता है, न पढ़ता है और न किसी काम में मन लगाता है, पिता कालोचंद ने चिंतित होकर कहा। आओ बेटे, जरा तुम्हारा हाथ देखो। वैद्य जी ने बालक नानक की कलाई पकड़ ली। बालक नानक ने कहा, वैद्य जी, आप दवा देकर मेरा रोग तो ठीक करना चाहते हैं, लेकिन आपके भीतर काम, क्रोध, मोह, मद का जो रोग है उसे आपने ठीक किया है? वैद्य के हाथ से बालक की कलाई छूट गई। वह एक टक बालक नानक की ओर देखने लगे। उन्होंने तुरंत समझ लिया कि यह साधारण बालक नहीं है। एक दिन बालक नानक को पाठशाला में पढ़ने भेजा गया। अध्यापक से नानक ने पूछा, आप मुझे क्या पढ़ाएंगे? अध्यापक ने कहा, मैं तुम्हें गणित, भाषा, दुकानदारी का हिसाब किताब आदि पढ़ाऊंगा। बालक नानक ने कहा, मैं ऐसी पढ़ाई नहीं पढ़ूंगा, यह तो इसी संसार में रह जाएगी। मुझे तो ऐसी बातें पढ़ाइए कि मैं संसार से मुक्त हो जाऊं, भगवान के भजन में मस्त रहूं और माया मोह न सताए। अध्यापक यह सुनकर चकित रह गए। बालक नानक वापस घर आ गए। अब क्या करते? पिता ने चीड़ कर भैंस चराने का काम सौंप दिया। रोज सवेरे भैंसों को ले जाकर जंगल में छोड़ देते और किसी पेड़ के नीचे भगवान के ध्यान में डूब जाते। एक दिन एक भैंस किसी खेत में घुस गई, सारी फसल बर्बाद कर दी। खेत का मालिक शिकायत करने आया। जब नानक से पूछा तो वह बोले, भैंस का इसमें क्या दोष? उजाड़ने और बनाने वाला तो ईश्वर है, उसने बिगाड़ा है, वही बना भी सकता है। इस पर सभी लोग खामोश हो गए। नानक के पिता हर तरह से इसी कोशिश में थे कि नानक घर पर ही रहे और सन्यासी न बनने पाए। इसीलिए वह तरह तरह से उन्हें घरेलू जीवन से बांधने की कोशिश करते रहे और नानक उतना ही दूर होते रहे। जब नानक बड़े हुए तो एक दिन पिता ने कहा, कुछ कामकाज करो, बैठे बैठे कब तक खाते रहोगे? नानक ने कहा, कुछ रुपये दीजिए, व्यापार करूँगा। पिता ने बीस रुपये दे दिए। नानक ने बाला नामक अपना नौकर साथ लिया और चल दिए। एक दो गांव के बाद एक साधु मंडली मिल गई। नानक उनके साथ हो गए। पूरे बीस रुपये साधु मंडली पर खर्च कर दिए। घर लौटे तो पिता ने व्यापार के बारे में पूछा। नानक ने कहा, खरा सौदा किया है। कुछ दिनों बाद नानक ने दौलत खां लोधी के यहाँ नौकरी कर ली। इसके बाद विवाह भी हुआ, लेकिन मन तो भगवान के भजन के अलावा कहीं लगता ही न था। आखिर एक दिन नानक नदी में स्नान करने गए और नहीं लौटे। आपने कहा, अब घर को मेरी ज़रूरत नहीं है और मुझे घर की ज़रूरत नहीं है।
नानक तो अपने को संसार मोह से अलग कर चुके थे। वह भगवान के ही गुण गाते और लोगों को उनकी महिमा समझाते। उन्होंने अपने दो प्रिय सेवक बाला और मर्दाना को लिया और देश भ्रमण पर निकल पड़े। जहाँ जाते वहाँ सब जाति और धर्म के लोग उनकी बातें सुनने के लिए टूट पड़ते। वह कहते, सबका परमेश्वर एक है, वह सबका पिता है। हिंदू और मुसलमान दोनों का वही एक ईश्वर है। नानक ने उत्तर और दक्षिण के सभी तीर्थों का दर्शन किया। इसके बाद कश्मीर गए और फिर विदेश गए। विदेश यात्रा के दौरान काबुल, अरब, मक्का, मदीना आदि देशों में गए। वहाँ भी नानक के उपदेशों से लोग बड़े प्रभावित हुए। इन उपदेशों में इंसान को प्यार करने की बात कही गई थी। आपसी भेदभाव, जाति, वर्ग और धर्म के झगड़े से पैदा हुई नफरत को मिटाने का संदेश था। इसीलिए क्या हिंदू, क्या मुसलमान और क्या ईसाई सभी इनकी बातें सुनते और इनके सामने सिर झुकाते। मक्का में नानक काबा की ओर पैर किए सो रहे थे। एक आदमी आया और बिगड़ कर बोला, खुदा के घर की तरफ पैर करके क्यों सोया है? उठ यहाँ से। नानक ने कहा, जिस तरफ खुदा न हो उसी तरफ मेरे पैर कर दो, मैं तो लेटा ही रहूँगा। यह सुनकर वह व्यक्ति बहुत लज्जित हुआ। नानक जब लौट कर आए तो इनके शिष्यों की संख्या बहुत बड़ी हो गई थी। वे ही बाद में सिख कहलाए। नानक सिखों के पहले गुरु माने जाते हैं। गुरु नानक ने उस समय के भारतीय समाज में फैली हुई बुराइयों को दूर करने का पूरा प्रयत्न किया। वह हिंदू मुस्लिम का भेदभाव मिटा देना चाहते थे। वह दोनों को अपना शिष्य बनाते थे और उन्हें संग संग रहने की प्रेरणा देते थे। उनके पास जाति भेद के लिए कोई गुंजाइश न थी। ऊंच नीच, छोटे बड़े का कोई अंतर न था, सब समान थे। यही बात वह अपने उपदेशों में कहते थे। गुरु नानक गरीब अमीर का फर्क भी मिटा देना चाहते थे। एक बार लाहौर के एक धनी किंतु कंजूस सेठ से नानक मिले। उन्होंने उसे एक सुई दी और बोले, इसे आप संभाल कर रख लीजिएगा, मैं जब स्वर्ग में जाऊंगा तो आपसे ले लूँगा। सेठ ने कहा, लेकिन मैं इसे वहाँ कैसे ले जाऊँगा? नानक ने कहा, जब आप इतनी छोटी सी सुई नहीं ले जा सकते तो इतनी धन संपत्ति क्यों इकट्ठी कर रखी है? सेठ नानक की बात समझ गया और उनका भक्त हो गया। गुरु नानक सेवा, त्याग, प्रेम, समानता और एकता की मूर्ति थे। वह जहाँ जाते एक ईश्वर और मनुष्य में भाईचारे की भावना जगाने की बातें कहते। आपकी बानी गुरु ग्रंथ साहब में संग्रहित है। यह सिखों की पवित्र और पूज्य पुस्तक है।